अगर हम बात करें तो रविवार को बारिश जैसे आफत बनकर बरसी है। रविवार सुबह करीब 5 बजे ratlam शहर में तेज बारिश का सिलसिला शुरू हुआ, जो करीब 5 घंटे तक चलता रहा। सुबह 10 बजे तक हालात ऐसे हो गए थे कि ratlam के ज्यादातर इलाके शहर के पानी में डूब गए। रेलवे स्टेशन हो, बस स्टैंड हो या फिर पॉश कॉलोनियां, सभी जगह, पुराने शहर में भी सभी जगह घुटनों घुटनों तक पानी भर गया था। रेलवे स्टेशन पर तस्वीर ये हो गई थी कि कई ट्रेनों को रोकना पड़ गया ratlam से पहले ही और यातायात इससे काफी ज्यादा प्रभावित हुआ। पुराने शहर के इलाके हों, घास बाजार का इलाका हो या फिर पॉश कॉलोनियां हो, सभी जगह इतना पानी भर गया था कि करीब 12 से 1 बजे तक दोपहर तक बारिश रुकने के बावजूद पानी कम नहीं हुआ था। देर शाम जाकर के शहर में स्थितियां सामान्य हो सकी। अकेले ratlam में ही नहीं, कई ऐसे जिले भी हैं जहां पर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिला। आगर मालवा में भी बीते 24 घंटों के दौरान काफी ज्यादा बारिश हुई है। खासतौर से अगर हम बात करते हैं नलखेड़ा की, जो कि प्रसिद्ध है बगुलामुखी मंदिर के लिए, वहां पर करीब 14 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है बीते 24 घंटों में। सुसनेर में 12 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है, तो वहीं ratlam में बीते 24 घंटों में 7 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। रविवार का आंकड़ा आना अभी बाकी है। इस बीच में मौसम विभाग ने एक बार फिर से अलर्ट जारी किया है भारी बारिश का। रविवार को ratlam शहर में जबरदस्त बारिश हुई, लेकिन अब एक बार फिर से वहां भारी बारिश का खतरा मंडरा रहा है, क्योंकि मौसम विभाग के मुताबिक ratlam, झाबुआ और अलीराजपुर में अगले 24 घंटों के दौरान भारी बारिश हो सकती है, इसलिए वहां पे येलो अलर्ट जारी किया गया है भारी से अति भारी बारिश का। मौसम विभाग के मुताबिक ratlam, झाबुआ और अलीराजपुर में अगले 24 घंटों के दौरान 115 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड हो सकती है, इसलिए यहां पर रहने वाले लोगों को संभल कर रहना होगा। रविवार का दिन था, छुट्टी का दिन था, इसलिए ratlam में हुई भारी बारिश से बहुत ज्यादा जनजीवन अस्त व्यस्त इसलिए नहीं हुआ क्योंकि बाजार बंद रहते हैं। लेकिन सोमवार को भी यदि इसी तरीके से बारिश होती है तो ratlam में एक बार फिर से स्थितियां खराब हो सकती हैं। इसके अलावा मौसम विभाग के मुताबिक अब मध्य प्रदेश में धीरे धीरे मानसून का सिस्टम कमजोर होना शुरू हो जाएगा, लेकिन इससे पहले वो मध्य प्रदेश के पश्चिमी हिस्से में जोरदार बारिश करके जाएगा।